दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए जेमडी न्यूज चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन को ताकि आप देख पाएं लेटेश्ट न्यूज वीडियो सबसे पहले दोस्तो भारती सिनेमा की मसूर अदाकारा स्रीदेवी आप अमारे बीच नहीं रही जोवन साल के उमर में एक्टरस के अचानक हुए निदन से पूरा देश सदमे में हैं बोलिवुड की ये हीरोईन अपनी खूबशूरती और स्यानदार आदाकारी के लिए पहचानी गई वें अपने जमाने की नमबर वन एक्टरस रह चुकी है लेकिन उनकी एक खौईस पूरी ना हो सकी अपनी लाडली बेटी जानवी को सिल्वर स्क्रीन पर देखने की स्रीदेवी की चाहत अदूरी ही रह गई जानवी फिल्म धड़क से बोल्यूड में डेब्यू कर रही है फिल्म की सूटिंग भी सुरू हो चुकी है लेकिन दुखत बाद ये है कि जिस खास पल का स्रीदेवी को लंबे समय से इंतजार था वें अपने उनके बिनाई पूरा होगा जानवी के पहले बोलिवूड प्रोजेक्ट को फाइनल करने में सीरीदेवी का एम रोल रहा था धर्मा प्रोडक्षन के बैनर तले बन रही फिल्म धड़क में जानवी के अपोजिट इशान खटर है स्री देवी बेटी के बोलिवुड डियाब्यू को लेकर काफी गंबीर थी वह चाती थी कि जानवी वे उन्हीं की तरह बोलिवुड में सोरत आसिल करे स्री देवी को अक्सर बेटी के फिल्म के सेट पर देखा जाता था वे बेटी की डेब्रू फिलम की सूटिंग के पहले दिन सेट पर पहुची थी स्रीदेवी जानवी की होसला फजाई करने पहुची थी ताकि मैं सूट के पहले दिन नर्वस न हो एक्टरस जानते थी कि किसी भी कलाकार के लिए सूटिंग का पहला दिन बेहत खास होता है इसलिए वहें एक केरिंग मोम की तरह बेटी के फिल्मी करियर के पहले दिन उनका साथ देने पहुची थी सुरुआत में जानवी के पहले फिल्म की अनाउंस्मेंट में मेकर्स और प्रोडक्षन आउस की तरफ से काफी देरी हो गई थी वहीं सैफ अली खान के बेटी सारा के डेबियू फिल्म की अनाउंस्मेंट हो चुकी थी ऐसे में स्री देवी के मेकर्स और करंड जोर से नारा जोने की बाते भी सामने आई थी स्री देवी की दो वेटिया हैं जानवी और खुसी कपूर ये अपनी दोनों वेटियों को बहुत प्यार करती थी जानवी को बोलीवूड में पैर जमाने में अपनी मम्मी से काफी मदद मिली लेकिन अब जानवी के हाथों से अपनी माँ का हाथ सदा के लिए छूट गया है जाहिर है कि उन्हें भी हमेशा मलाल रहेगा कि उनकी माँ उन्हें फिल्मे परदे पर नहीं देख पाई बता दे धड़क मराठी फिल्म सेराट की हिंदी रेमेक है इसका निर्मान करंड जोर के धर्मा प्रोडक्शन बैनर तले हो रहा है यहें 20 जुलाई 2018 को रिलीज होने वाली है इसमें इसान और जानवी की फ्रेश जोड़ी देखने को मिलेगी इंडस्ट्री में सबकी निगाई इन दोनों की केमेस्ट्री और फिल्म की रिलीज बर ठीकी हुई है लेकिन सबसे दुखत बात यह हैं कि जिस सक्स को इस फिल्म को सबसे ज़्यादा इंज़ार था वें आज इस दुनिया में नहीं रही तो दोस्तों उमीद करते हैं आपको हमारे द्वारा बताईगे जानकरी पसंद आई होगी हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें